अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ एक और बहुत मज़ेदार मटन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सिंपल और आसानी से बनने वाली रेसिपी है, बहुत स्पाइसी नहीं होती लेकिन ये बहुत रिच बनती है। मीट लवर्स के लिए ज़बरदस्त है और आज की रेसिपी है Kashmiri Rogan Josh की। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को। सबसे पहले इसके लिए हमने एक मसाला तैयार करना है, कुटा हुआ मसाला। और ये मसाले की मिकदार जो मैं आपको बताऊंगी ये 600 से 700 ग्राम मटन के लिए काफ़ी है। सबसे पहले मैंने दालचीनी का दरमियाने साइज़ का टुकड़ा लिया था, एक बड़ी इलायची, तीन से चार अदद छोटी इलायची, तीन से चार अदद आप लेंगे लौंग और सात से आठ साबित काली मिर्चें। इनको मैंने हावन दस्ते में डालकर इस तरह से कूट लिया है जैसे आपको यहाँ नज़र आ रहा है। पाउडर नहीं बनाना, बस मोटा मोटा सा आपने इसको कूटना है। अब अगला हमने एक दही का मिक्सचर तैयार करना है जिसके लिए मैंने लिया था एक कप दही। और अब मैं इसमें शामिल करूँगी इस रेसिपी का की इंग्रेडिएंट और वो है सौंठ। ये इसमें जाएगी एक चाय का चम्मच, थोड़ी ज़्यादा इसमें इस्तेमाल होती है क्योंकि इसमें अदरक और लहसुन नहीं जाएगा। साथ ही इस रेसिपी का दूसरा की इंग्रेडिएंट और वो है कश्मीरी लाल मिर्चें, एक चाय का चम्मच। ये तेज़ नहीं होती लेकिन इनका कलर बहुत ज़बरदस्त आता है। एक आधा चाय का चम्मच मैं इसमें डालूँगी पिसी हुई सौंफ और एक चुटकी मैं इसमें शामिल कर दूँगी ज़ाफ़रान का, इसकी वजह से भी इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। आखिरी चीज़ जो इस मिक्सचर में हमने डालनी है वो है हींग और ये मैं इस्तेमाल करूँगी एक चौथाई चाय का चम्मच। ये तमाम मसाले दही में डालकर अब आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और ये मिक्सचर आगे जाकर जब हम मटन को पकाएंगे तब इस्तेमाल होगा। कलर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये कलर कश्मीरी लाल मिर्च की वजह से आया है और बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। अब यहाँ पर एक पैन लिया था मैंने और इसमें मैंने डाला है ऑयल आधा कप। वैसे इस रेसिपी को घी में बनाया जाता है लेकिन मैं ऑयल प्रेफर करती हूँ तो मैं वही इस्तेमाल कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे जब ऑयल गर्म हो गया तो इसमें कुटा हुआ मसाला जो पहले हमने कूट के रखा था और एक तेज़ पत्ता, ये दोनों चीज़ें आपने इसमें डाल देनी है और आपने इसको मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा इसमें भून लेना है ताकि इनका कलर चेंज हो जाए। मैंने इसको अच्छा सा भून लिया है और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ मटन। ये मैंने लिया है 600 ग्राम और आपने हड्डी के साथ इस्तेमाल करना है और बोटियों का साइज़ भी आपने ना तो बहुत छोटी रखनी है ना बहुत बड़ी, दरमियाने साइज़ के आप इस्तेमाल करेंगे। अब आपने इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे भूनना है तकरीबन छः से सात मिनट के लिए। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है इस डिश के लिए। जब आप इसको सिंपल ऑयल में भूनते हैं तो गोश्त की एक मखसूस जो स्मेल होती है वो भी ख़त्म होती जाती है।
इस तरीके से छः से सात मिनट के लिए मैंने इसको हाई फ्लेम पे भून लिया है। दरमियान में आपने चम्मच चलाते रहना है जब तक कि गोश्त का कलर चेंज हो जाए और हल्का सा एक गोल्डन कलर इनके ऊपर आना शुरू हो जाए बोटियों के ऊपर। ये देखिए, इसके बाद अब मैं इसमें बाकी की चीज़ें शामिल करूँगी। सबसे पहले इसमें जाएगा जो हमने दही वाला मिक्सचर इसका तैयार करके रखा था, जिसमें हमने मसाले सारे शामिल किए थे, वो सारे का सारा आपने अब इसमें शामिल कर देना है। और इसके साथ ही आप इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि हमने पहले दही वाले मिक्सचर में नमक ऐड नहीं किया था तो अब डायरेक्ट हम यहाँ डालेंगे और नमक आपने शामिल करना है हस्ब ज़ायका। ये दोनों चीज़ें मटन में डालकर अब आप इसको भूनेंगे दोबारा से मीडियम टू हाई फ्लेम पर, उस वक्त तक जब तक कि दही का पानी मुकम्मल तौर पर खुश्क हो जाए और ऑयल अलग हो जाए या साइड के ऊपर आ जाए। मैंने इसको तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए भूना था, ऑयल साइड पर आ चुका है। अब मैं इसमें शामिल करूँगी तीन कप यखनी, और ये यखनी आपने मटन की इस्तेमाल करनी है। मटन की बोन्स की मैंने ये निकाली थी। ये डालकर आप इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। अगर आपको यहाँ पर थोड़ा कम लग रहा है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा इसका लिक्विड कम लग रहा था तो मैंने एक कप इसमें पानी भी शामिल कर दिया था। ये डालकर दोबारा से मैं इसको मिक्स करूँगी और उस वक्त तक आप इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि ये उबलना शुरू हो जाए। जब ये उबलना शुरू हो जाएगा तो अब आपने इसकी आंच को बहुत हल्का कर देना है और ढककर आप इसको पकाएंगे उस वक्त तक जब तक कि मटन मुकम्मल तौर पर गल जाए। मेरे पास इसको तकरीबन पैंतीस मिनट लगे थे और इसके बाद मैंने इसका ढक्कन उठाया है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी नज़र आनी चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा ग्रेवी पसंद करते हैं तो आप इसको कुछ देर हाई फ्लेम पर पकाकर इसके लिक्विड को खुश्क भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे लिए ये इतना काफ़ी था। अब यहाँ पर एक और बहुत ज़रूरी स्टेप इस रेसिपी का, एक चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च मैंने ली थी, दो खाने के चम्मच पानी में इसको मिक्स किया था और ये मैंने इसमें डाल दी है। साथ ही इसमें चला जाएगा आधा चाय का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला और ये दोनों चीज़ें डालकर अब आप इसको इतनी देर तक पकाएंगे जब तक कि आपकी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी आ जाए। मैंने इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाया था, बस एक से दो मिनट तक इसको पकाया था। और इसी दौरान में आप देखेंगे कि हमने जो मिर्चें डाली थी इसकी वजह से इसकी तरी भी साइड पर आ जाएगी। ऑयल आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है और कलर आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त है। ये कश्मीरी लाल मिर्चों की वजह से इसका कलर आया है, ये देखिए। और एक बोटी भी मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट है। बिल्कुल ऐसे इसको होना चाहिए कि जब आप इसको हाथ लगाएं तो ये टूटती जाए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें वीडियो अपडेट्स के लिए। और एक नई रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।